नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
से मैंने अभी तक 16 एग्ज़ाम फाइट किए, ठीक है, 16 एग्ज़ाम निकाले हैं, 16 एग्ज़ाम निकाले हैं। 16 एग्ज़ाम में 11 आपका सीजी का एग्ज़ाम है, CGVYAPAM का छत्तीसगढ़ सरकार का, और 5 एग्ज़ाम सेंट्रल गवर्नमेंट का। दो बार टॉप किया, दो बार टॉप किया, ठीक है। एक बार 2018 में CGVYAPAM में टॉप किया, 2nd Rank, 2022 में 1st Rank, ठीक है। इसके अलावा एक CGPSC के एग्ज़ाम में भी सिलेक्शन नहीं हुआ मेरा, लेकिन 5th Rank आया था written exam में, CGPSC असिस्टेंट रजिस्ट्रार का। पूरे छत्तीसगढ़ में एक, एक पोस्ट था, इसलिए इसमें सिलेक्शन नहीं हो पाया, बट 5th Rank था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। <coughs> तो इतना एग्ज़ाम का अनुभव मेरा जो है, मेरा जो अनुभव कहता है वो चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ।
चलिए, तो स्वागत है आपका Yogendra Sahu Classes में। EMRS Hostel Warden में एक टॉपिक है हमारा चाइल्ड से रिलेटेड जितने भी एक्ट हैं, 10 टॉपिक 10 क्वेश्चन वहाँ से बनेंगे। उसका पहला टॉपिक आज हम देखेंगे और ये काफ़ी इजी पड़ेगा आपको। जितना याद करने वाली चीज़ें हैं ना वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक। याद करने में कोई भी समस्या नहीं होगी, जितना ज़रूरत है उतना हम पढ़ लेंगे। और ये जो मोड होगा वो बाइलिंगुअल होगा, हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों भाषा मैं उपयोग में लाऊंगा। तो इंग्लिश मीडियम वाले को भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं और हिंदी वाले को भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। हो सकता है मैं हिंदी में एक्सप्लेन करूँ, टर्म्स कभी इंग्लिश में हो कभी हिंदी में हो, तो मैं एक्सप्लेन करते जाऊँगा, ठीक है। मुझे दोनों भाषा में किसी में भी प्रॉब्लम नहीं है, आपको भी प्रॉब्लम नहीं होने दूंगा, ठीक है। तो कोई भी बच्चा जहाँ पे लगेगा कि इसको इंग्लिश में कन्वर्ट करना है, इंग्लिश में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, और जहाँ पे लग रहा है कि इंग्लिश टर्मिनोलॉजी हिंदी टर्मिनोलॉजी दोनों रहनी चाहिए तो दोनों है, जैसे रजिस्टर रखना, मेंटेनेंस ऑफ रिकॉर्ड, ऐसे आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और अगर कोई एक्ट है पूरा कंप्लीट प्योर इंग्लिश में तो उस एक्ट को, बेयर एक्ट को मैं प्रोवाइड करा दूंगा। बेयर एक्ट मतलब होता है एज it is, जैसे कानूनी शब्दों में लिखा हुआ है वैसे, ये तो हम अपने शब्दों में लिखकर बताते हैं, ठीक। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स तो डिस्कस किए हुए हैं, इस पीडीएफ में हम लास्ट में आएंगे। पहले मैं जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इस एक्ट के वो बता देता हूँ और अपने लैंग्वेज बता देता हूँ जिससे आपको समझ आए, ठीक। पहला टॉपिक कौन सा कवर करने वाले हैं वो हम पढ़-, पढ़ेंगे बाल श्रम प्रतिषेध अधिनियम 1986, ठीक है। बाल श्रम प्रतिषेध अधिनियम 1986, child labour prohibition and regulation act 1986, child labour prohibition and regulation act 1986, ठीक है।
क्या बोलना चाह रहे ये आपका एक्ट है, बाल श्रम प्रतिषेध अधिनियम 1986, child labour prohibition and regulation act 1986। Topic start करने से पहले एक जानकारी आपको देना चाहूँगा जो यूट्यूब पे देख रहे होंगे। Yogendra Sahu Classes आप चैनल सब्सक्राइब करके रख लीजिए, कुछ वीडियोज इससे रिलेटेड आएंगे जो हेल्प करेंगे आपको EMRS Hostel Warden में एग्जाम क्रैक करने के लिए, ठीक है। और चाहे तो आप Course Purchase कर भी सकते हो। ये मेरा Contact Number है 8770123687। अगर मेरे से डायरेक्ट बात नहीं हो पाती, हमेशा मैं अवेलेबल नहीं रह पाऊंगा, तो कोई ना कोई असिस्टेंट आपको असिस्ट कर देगा, वो आपको जानकारी दे देगा, ठीक है। कोर्स के रिगार्डिंग कोई भी जानकारी चाहिए होगी तो आप इस नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं। कोर्स की फीस मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये है, तो नौ सौ निन्यानवे में आप अपनी एक अच्छी तैयारी कर सकते हैं। अब सीधे टॉपिक पे आते हैं। टॉपिक का नाम फिर से बता रहा हूँ, child labour act prohibition and regulation act. Child labour act नहीं है, चाइल्ड लेबर प्रोहिबिशन एक्ट, मतलब इसको प्रोहिबिट करना है। चलो टॉपिक पे आते हैं, मुद्दे पे आते हैं। एक्ट का नाम है क्या? Child labour prohibition act 1986। वो रेगुलेशन पॉइंट भी लिखा हुआ है। बाल श्रम प्रतिषेध अधिनियम, बाल श्रम प्रतिषेध अधिनियम 1986। सबसे पहली बात, इस एक्ट को लाने की जरूरत क्यों पड़ी? अब भारत देश को, अपने यहाँ के नागरिक को और खास करके जो बच्चे हैं उनको उनको आगे बढ़ाने की मंशा थी। होता क्या है, अमीर के बच्चों को तो सारी सुख सुविधाएं उपलब्ध हो जाती है, लेकिन जो गरीब घर के बच्चे हैं वो पैदा होते साथ ही काम करने काम करने के बारे में सोचते हैं। मतलब जैसे ही थोड़े बड़े होने लगते हैं उनके ऊपर जिम्मेदारी आने लगती है, ठीक है। अब उनको चाहिए रहता है क्या? पैसा। जो पहली प्राथमिकता रहती है, पहली जरूरत रहती है वो पैसा। तो वो क्या कर लेते हैं, कोई काम ज्वाइन कर लेते हैं। अब काम ज्वाइन करने में उसमें कोई दिक्कत नहीं है, कहीं जाके काम कर रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उससे नुकसान ये होता है कि उनकी जो मानसिक विकास होना रहता है, उनकी जो बुद्धि है, उनकी जो मन है, शारीरिक मानसिक सभी विकास रुक जाता है, अवरुद्ध हो जाता है, ठीक। तो इसके लिए सरकार को एक अधिनियम लाने की जरूरत थी और वही अधिनियम हम देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं किसके रूप में, child labour prohibition act 1986। इसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन ला दिए, कुछ कंडीशन ला दिए कि भैया क्या कंडीशन, अगर मैं मोटा मोटा तौर पे बताऊं तो चौदह साल से नीचे के जो बच्चे हैं उनको किसी भी किसी भी हानिकारक कार्य में नहीं लगाया जाएगा, ठीक है। कोई भी ऐसा कारखाना, ऐसा फैक्ट्री हो गया, किसी भी ऐसी जगह जहाँ पे उसको लगता है कि इस बच्चे के विकास में, इस बच्चे के मानसिक विकास में कोई बाधा आ सकती है, वहाँ इसको एम्प्लॉय नहीं दिया जाएगा, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट उनको नहीं दिया जाएगा, एम्प्लॉय नहीं किया जाएगा, ठीक है। लेकिन कितने साल के बच्चे? चौदह साल से नीचे के बच्चों को, ठीक है। कितने साल के बच्चे? चौदह साल के नीचे के बच्चों, ताकि वो जो अपना समय है वो कहीं और लगाए, पढ़ाई में लगाए, ठीक है, अपने मानसिक विकास में लगाए, लेकिन काम करके अपना बचपन खराब ना करे। इस एक्ट में टोटल, इस एक्ट में टोटल कितने चैप्टर्स हैं पूछे तो, चार। कितने सेक्शन और कितने शेड्यूल, कोई इसको स्केड्यूल प्रोनाउंस करता है, कितने शेड्यूल पूछा जाए तो एक। चैप्टर कहने का तात्पर्य है भाग, सेक्शन मतलब धारा, जहां पे लगेगा मुझे इंग्लिश हिंदी टर्मिनोलॉजी यूज करने वहीं करूंगा, ठीक है, जहां बेसिक समझने योग्य भाषा है उसमें फिर नहीं करूंगा, ठीक है। सेक्शन मतलब धारा और शेड्यूल मतलब होता है अनुसूची। कोई भी आप किताब पढ़ते हो, कोई सब्जेक्ट पढ़ते हो, हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी, तो भैया उसमें भी चैप्टर मेंशन होते हैं कि ये चैप्टर ये चैप्टर, उस चैप्टर के अंतर्गत फिर और एक्स्ट्रा पॉइंट्स होते हैं, ठीक है। और कहीं पे कुछ लिस्ट भी दे दिया रहता है, जैसे हिस्ट्री के ही सब्जेक्ट्स हो गए, उसमें लास्ट में एक चार्ट बना देगा कि ये सारे युद्ध इन इन साल में हुए, तो उससे क्या हो जाता है, ईजी हो जाता है पढ़ना। तो बस वैसे ही इसको मैं अगर इससे कंपेयर करूं तो इस एक्ट में टोटल कितने चैप्टर हैं पूछा जाए तो चार चैप्टर हैं, जिसमें कितने सेक्शन है पूछा जाए तो छब्बीस सेक्शन है, और कितने शेड्यूल है पूछा जाए तो एक शेड्यूल। शेड्यूल का क्या मतलब होता है, शेड्यूल मतलब होता है लिस्ट। अब चैप्टर वन, चैप्टर वन प्रारंभिक, चैप्टर वन में क्या है, प्रारंभिक, ठीक है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं प्रीलिमिनरी, जिसमें कहां से कहां तक का सेक्शन है अगर पूछा जाए तो एक से दो। अब पहले पूरे चार चैप्टर देख लेते हैं, उसके बाद हम धारा पे आएंगे और फिर चीजें पढ़ते जाएंगे। धारा एक में, सॉरी भाग एक में, ये पार्ट देख रहे हैं ना, कौन सा चैप्टर है, चैप्टर एक, भाग एक में क्या है, प्रारंभिक या प्रीलिमिनरी, जिसमें कितने सेक्शन में सुने, एक से दो तक का जो धारा है, सेक्शन है, वो किस में कवर है, पार्ट वन में कवर है, चैप्टर वन में कवर है। चैप्टर टू में, चैप्टर टू में अगर इसको शॉर्ट में बताऊं, चैप्टर टू में क्या है, लंबा चौड़ा उसका टॉपिक का नाम है, बट अगर एक शब्द में आपको याद रखना होगा तो प्रोहिबिशन, ठीक है, प्रोहिबिशन, कहाँ कहाँ वो काम नहीं कर सकते, कहाँ कहाँ उनके नियोजन नहीं लगाया जा सकता, वो धारा दो में मेंशन है, ठीक है। प्रोहिबिशन, प्रोहिबिशन मतलब प्रतिषेध, कहाँ कहाँ पे उनको काम में नहीं लगाना है। और इसके अंतर्गत जो टॉपिक है, इसके अंतर्गत जो सेक्शन वो कहाँ से कहाँ तक है, धारा तीन से लेके धारा पांच तक है। धारा तीन, धारा तीन में क्या है, धारा तीन बोलता हूँ, भाग तीन, चैप्टर तीन, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है। और लास्ट चैप्टर फोर में मिसलेनियस है, मिसलेनियस को प्रकीर्ण बोलते हैं, ठीक है। स्पेलिंग हो सकता है थोड़ा गलत हो, आपको जो पीडीएफ है उसमें सब सही शॉर्ट मिल जाएगा। प्रकीर्ण मतलब मिसलेनियस। जो चैप्टर तीन है, जो चैप्टर थ्री है, भाग तीन है, उसमें कहां से कहां तक धारा पूछा है तो चार से तेरह, ठीक है, कहां से कहां तक, चार से तेरह, सॉरी चार बोलता हूँ, छह से तेरह, और इसमें आपको मिलेगा चौदह से छब्बीस। तो चार चैप्टर के बारे में मेंशन किया। चैप्टर वन में कहां से कहां तक का सेक्शन है, वन से टू, चैप्टर टू में कहां से कहां, थ्री से फाइव, ठीक है, और चैप्टर थ्री में देखा जाए तो सेक्शन सिक्स से तेरह और चैप्टर फोर मिसलेनियस वाले पॉइंट में चौदह से छब्बीस। तो क्या ये सभी छब्बीस के छब्बीस सेक्शन हमको पढ़ने होंगे? नहीं, जो इंपॉर्टेंट है, जो हमारे काम के हैं, उन्हीं सेक्शंस को हम देखेंगे, बाकी सेक्शंस को नहीं देखेंगे, ठीक है। जो काम का लग रहा है उसी का, ठीक। तो आपको उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है सर क्या काम का है क्या नहीं, वो मैं डिसाइड कर लिया हूँ, वो मैं देख लिया हूँ, मैं पढ़ लिया हूँ और उसी चीज़ को डिलीवर कर रहा हूँ। मैं जितनी बातें बताऊँगा, जितनी चीज़ें बताऊँगा उतना काफ़ी होगा, उससे ना ज़्यादा पढ़ना है ना उससे कम पढ़ना है, ठीक है। जितना बताऊँ उतना ही पढ़ना है, ठीक। तो ये एक ओवरव्यू हमने देख लिया, कितने चैप्टर पूछा जाता है चार, कितने सेक्शन है पूछा जाए छब्बीस, कितने शेड्यूल है बोला जाए शेड्यूल एक। शेड्यूल क्या होता है? एक प्रकार का लिस्ट है। क्या लिस्ट है सर? तो ये लिस्ट में वो सारे काम मेंशन हैं जिन काम में उनको रोजगार उपलब्ध नहीं कराया सकता, वहाँ नियोजन नहीं कराया जाएगा, वहाँ काम पे नहीं लगाया जाएगा। तो सर क्या लिस्ट ये एक में या शेड्यूल एक में जो काम मेंशन है उसमें तो नहीं लगाएंगे हम, मालूम समझ आ गया, लेकिन इसमें जो मेंशन नहीं है काम, क्या वहाँ लगाया जा सकता है? हाँ, कुछ शर्तों के साथ, कुछ नियम के साथ, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन के साथ दूसरे फील्ड में काम कराया जा सकता है। अब इसका बेस्ट एग्जांपल दूं, कोई टीवी सीरियल देखते होंगे तो उसमें छोटे छोटे बच्चे काम करते हैं, फिर अगर भैया ये नियम कानून अगर हर जगह लगता तो फिर उन लोग काम भी नहीं कर पाते, है कि नहीं? तो क्यों कुछ जगह काम करने से मना किया गया है और कुछ जगह छूट दी गई है? उन जगह काम करने से मना किया गया है जहां पे उनकी मानसिक विकास, मैंने बोला बौद्धिक विकास, बौद्धिक क्षमता कम हो जाती है, रुक जाती है, अवरुद्ध हो जाती है, ठीक है। तो वैसे जगह में रोक लगाया गया है जो कि किसमें मेंशन है, शेड्यूल वन में। और इसके अलावा जो कोई भी काम है, सारे काम में उसको नियोजन किया जा सकता है, मतलब काम में लगाया जा सकता है, लेकिन कुछ शर्तों के साथ। सर क्या शर्त है? तो वो शर्त आगे देखेंगे। जैसे इंस्पेक्टर को जानकारी देनी होती है, कितने साल का बच्चा है, पूरा उसको डिटेल, पूरा एड्रेस, सारी चीज़ों के बारे में जानकारी देनी होती है, कितने घंटे काम करता है, क्या डिटेल, क्या एड्रेस, सारी चीज़ें के बारे में उसको जानकारी दिया जाता है, जो नियरेस्ट इंस्पेक्टर होगा, जो नियरेस्ट संस्था होगी वहाँ पे। अब एक चीज़ ये भी है, अगर आपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा होगा, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा होगा, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट थ्री, ये मैं इस एक्ट की पार्ट थ्री के बारे में नहीं बात कर रहा हूँ, ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो भारतीय संविधान है उसका भाग तीन है, वो भी अलग अलग चैप्टर्स में बटा हुआ है। तो पहला, दूसरा, तीसरा, हम तीसरे की बात करें। तीसरा पार्ट फंडामेंटल राइट्स के बारे में बात करता है, मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकार। इसमें भी एक सेक्शन है, सेक्शन ना बोल के उसको आर्टिकल बोलो तो ज़्यादा ठीक है, आर्टिकल 24। इस आर्टिकल 24 में भी बोला गया है कि बच्चों को बाल मजदूरी नहीं कराना है, ठीक है, बच्चों को या बाल जो है उनको मजदूरी नहीं कराना है, ठीक है। जितने भी हानिकारक कारखाने, वहाँ पे एक शब्द मुझे सुना है हानिकारक कारखानों में, ठीक है, जहाँ पे उनके जीवन पे बात आ जाए, जान पे बात आ जाए, ऐसे जगह में उनका काम नहीं कराना है। तो ये बात भी ध्यान रखिएगा, आर्टिकल 24 में भी ये चीज़ मेंशन है, पार्ट थ्री फंडामेंटल राइट्स, उसके अंतर्गत आर्टिकल 24 में, ठीक है, ये ध्यान रहेगी बात।
ये आपका 12 से लेकर 35 तक है पार्ट थ्री में, जिसमें आर्टिकल 24 में ये चीज़ें मेंशन है। ठीक, अब देखो लाइन से एक एक सेक्शन जो कि इंपॉर्टेंट है उसके बारे में देखते हैं, उसके बारे में पढ़ते हैं। क्यों ये एक्ट लाना जरूरी था वो तो मैंने बता दिया, ठीक है। अब आगे इसके पॉइंट्स देखते हैं। ये पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल है, पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल है, सारी चीज़ें हैं। अगर नोट्स बनाना चाहते हो तो बना सकते हो, लेकिन मैं इस ईजी लैंग्वेज में बताने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर जितने भी किताबी भाषा है, जितने भी कानूनी भाषा है, उसको तो पीडीएफ में देख ही लेंगे। सबसे पहले पार्ट वन, जिसमें पार्ट वन में या चैप्टर वन प्रारंभिक या प्रिलिमिनरी बोला जाता है, प्रारंभिक प्रिलिमिनरी, इसमें एक से दो तक के सेक्शन है। तो सेक्शन वन क्या कहता है, धारा एक क्या कहती है, इसके बारे में देखते हैं। अंग्रेजी में देखा जाए short title, extent and enactment, कब स्टार्ट हुआ, कब इनेक्ट हुआ। धारा एक सेक्शन एक में क्या दिया हुआ है, शॉर्ट टाइटल मतलब संक्षिप्त नाम, इस एक्ट को किस नाम से जाना जाएगा, कहाँ तक ये लागू होगा, कहाँ तक विस्तार होगा, पूरे इंडिया में लगेगा कि किसी स्टेट में लगेगा कि इंडिया के बाहर लगेगा, उसके बारे में बताया गया है। प्रारंभ कब से ये लागू होगा, इसके अंतर्गत जो प्रावधान है, जो प्रोविजंस हैं, वो कब से अप्लाई होंगे, कब से लागू होंगे, कब से एनेक्ट होंगे, ये डिटेल किस में बताता है, धारा एक में बताता है। अब ध्यान देना, ज्यादातर 90% केस में देखो कोई भी एक्ट होगा ना, उसका जो सेक्शन वन है, सेक्शन वन हमेशा यही रहेगा, शॉर्ट टाइटल, एक्सटेंट और इनेक्टमेंट, 90% केस में यही रहेगा। और जो सेक्शन टू होता है उसमें डेफिनेशन रहते हैं। सर कैसा डेफिनेशन? डेफिनेशन देखो, सपोज इस पूरे एक्ट में एक शब्द आएगा बाल, तो बाल ये बालक है कौन? कौन है बालक आपके नज़र में? आपके नज़र में फिर बालक क्या, छोटे छोटे बच्चे जो अभी चलना नहीं सीखे हैं या जो चलना सीख रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं, कौन है बालक कि जिसका दाढ़ी मूछ नहीं आया, बाल नहीं आया, तो वो बालक नहीं है। बालक कौन है? जो भी चौदह साल से नीचे का है, बिलो फोर्टीन ईयर्स, जिनका एज कितना है बिलो फोर्टीन ईयर्स, वो बालक है। तो ऐसे डेफिनेशन बताया गया है, जो भी ये अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट आप वर्ड यूज कर देगा तो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट मतलब क्या, तो वो चीज आपको वहां पे बताई जाएगी अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट मतलब क्या, ठीक है। तो धारा एक हमेशा क्या रहेगा, शॉर्ट एंड एनेक्टमेंट ज्यादातर एक्ट में, और धारा दो सेक्शन टू हमेशा क्या रहता है, डेफिनेशन है, ज्यादातर एक्ट में यही रहता है। तो फिलहाल इसका शॉर्ट टाइटल क्या है, Child labour prohibition Act 1986, Child prohibition act 1986, बाल श्रम प्रतिषेध अधिनियम 1986। यहाँ पे रेगुलेशन भी है बीच में, उसको देख लेना। अब एक्सटेंट अगर पूछा जाए कहाँ तक लागू है, तो extend to the whole of India, पूरे भारत में, संपूर्ण भारत में, पूरे कहाँ, भारत में। अब अगर यहाँ से कोई क्वेश्चन बनेगा तो उसमें एक पॉइंट और देगा, एक पॉइंट ये देगा कि संपूर्ण भारत किसको छोड़कर, पूरा भारत, पूरा India except Jammu and Kashmir. क्यों जम्मू एंड कश्मीर? क्योंकि जब तक धारा 370 लगा हुआ था ना, तब तक बहुत सारे अधिनियमों में, बहुत सारे एक्ट में जम्मू कश्मीर को छोड़ दिया जाता था कि भैया ये वाला एक्ट यहाँ जम्मू कश्मीर में नहीं लागू होगा, वो अलग से कानून बनाएंगी। लेकिन जैसे ही धारा 370 हट गया, ठीक है, जैसे ही धारा 370 हट गया, वो बहुत सारे जगह चेंजेस ला दिया। तो यहाँ पे भी याद रखना, संपूर्ण भारत जम्मू कश्मीर को छोड़ के वाला पॉइंट दे रहेगा तो उसको टिक नहीं मारना है आपको, नहीं करना है। इसमें संपूर्ण भारत मतलब संपूर्ण Bharat, extend to the whole of India, पूरे इंडिया में यह लागू होगा। इनेक्टमेंट कब है? तो तेईस, तेईस दिसंबर 1986, ठीक है, 23 दिसंबर 1986 को ये लागू हुआ, इनेक्ट हुआ, ठीक है, 23 दिसंबर 1986, ये याद रहेगा। तो धारा एक मेरे ख्याल से क्लियर है। अब सेक्शन 2 में आते हैं। सेक्शन 2 धारा 2 किसकी बात करता है? तो सेक्शन या धारा 2 किसकी बात करता है? डेफिनेशन की, डेफिनेशन की बात करता है, परिभाषा की बात करता है। डेफिनेशन मतलब परिभाषा। किसकी परिभाषा? परिभाषा तो बहुत सारे परिभाषा दिए हुए हैं। परिभाषा में हमको एक परिभाषा जानना है, चाइल्ड का, बाल का। ये बाल है क्या? तो बाल मैंने बताया जितने भी 14 साल से नीचे के बच्चे हैं, जितने भी यहाँ ऐसे बना दिया था, 14 साल से नीचे के बच्चे हैं, वो क्या कहलाएंगे? बाल कहलाएंगे, चाइल्ड कहलाएंगे, ठीक है। अब एक और टर्म आता है एडोलेसेंट, यहाँ पे नहीं देखना है एडोलेसेंट वाला, लेकिन बता रहा हूँ 14 साल से नीचे नीचे चाइल्ड हो गए, बच्चे हो गए, एडोलेसेंट मतलब 14 से 18 साल के बीच के, और 18 साल जो टच कर दिए, 18 साल और अब वो, वो एडल्ट के श्रेणी में आते हैं, ठीक है। तो चाइल्ड हमने देख लिया, बाल क्या है 14 साल से नीचे, और इन्हीं बाल बच्चों से, इन्हीं बाल बच्चों से, इन्हीं बाल बच्चों से अगर हम कोई काम ले तो वही बाल श्रम कहलाता है, वही क्या कहलाएगा? चाइल्ड लेबर कहलाएगा। इतना पॉइंट मेरे ख्याल से क्लियर हो गया। तो चाइल्ड और चाइल्ड लेबर क्या है वो पॉइंट मैंने बता दिया, सेक्शन 2 ये कवर हो गया। इसमें किसी कोई तकलीफ हो तो बताइए, जो एप्लीकेशन में लाइव क्लास देख रहे हैं, कोई कोई डाउट पूछा है? ठीक है, कौन पूछ रहा है, नाम भी बताया करो। मुकेश जी, सारे सवाल मुकेश जी के हैं। ठीक है राहुल जी, देखिए करंट का जो टॉपिक है बोल रहे हैं, जितने भी टॉपिक हों उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। और किनका मुकेश जी का क्वेश्चन है, है ना, किस सब्जेक्ट पे फोकस करें, क्या फोकस करें, ठीक है। देखो अभी इसके बारे में डिस्कस करूंगा ना तो 30-40 मिनट लगभग लग जाएंगे, एक आराम से एक वीडियो मैं बनाऊंगा।
कि स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। अभी मेरे ख्याल से आप लोग छत्तीसगढ़ के हैं कि किसी दूसरे स्टेट के हैं, मुझे एक बार बता दीजिएगा कौन से स्टेट के हैं, कहाँ के रहने वाले हैं, वो एक बार इन्फॉर्म कर दीजिएगा। अब देखो, ये एग्ज़ाम जो है किसी एक पर्टिकुलर स्टेट तक सीमित नहीं है, ये एग्ज़ाम सभी बच्चे दिलाएंगे, कंपटीशन भी सभी बच्चों से होने वाला है, सभी स्टेट के बच्चे से होने वाला है। आपके स्टेट में रहता तो आप क्या वहाँ के हो सकते हो, धुरंधर बन जाए, लेकिन आपसे अच्छे अच्छे खिलाड़ी वहाँ पे मौजूद होंगे। तो एक बात जान लेना जरूरी है कि हमको मेहनत में किसी प्रकार की कोई कसर नहीं छोड़नी है। क्यों? क्योंकि थोड़ा थोड़ा पढ़ना यहाँ पे सॉल्यूशन नहीं होगा, थोड़ा थोड़ा पढ़ के तो एग्जाम नहीं निकलेगा, ठीक। तो स्ट्रेटेजी ऐसी जिसमें मेहनत शामिल हो और थोड़ा सा समझदारी शामिल हो, उसके लिए एक मैं अलग से वीडियो बना दूंगा किन सब्जेक्ट से फोकस करें, और सारे टॉपिक्स मैं कवर करा दूंगा, उसकी चिंता करने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। कैसे स्ट्रेटेजी बनाएंगे उस पर चर्चा कर लेंगे, अलग वीडियो बना दूंगा। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई मेरे ख्याल से डाउट है नहीं? तो हम चैप्टर टू पे child labour, Muskan madam child labour क्या है, बाल श्रम क्या है। अगर आप मुझसे काम ले लिए, ठीक है, आपने अभी फीस दिया नौ सौ निन्यानवे रुपये, नौ सौ निन्यानवे मुझे फीस दिया कि नहीं मुस्कान मैडम? अब मैं अच्छे से नहीं पढ़ाया, सपोज पढ़ाया तो ठीक है, लेकिन नहीं पढ़ाया अच्छे से। अब बोलोगे भैया सर से पैसे लेने हैं मेरे को, पैसे ले नहीं पा रहे हो, मेरे पास है ही नहीं, पैसा दे दिया। आप बोलोगे नहीं भैया मैं कुछ और काम करो, मेरा घर का काम करो, काम करवा लिए। तो मैं काम करूंगा तो चाइल्ड लेबर नहीं होगा। क्यों? मैं एक एडल्ट हूँ, ठीक है, मैं सत्ताईस अट्ठाईस साल का हो गया हूँ। लेकिन मेरे जगह अगर कोई बच्चा रहता ना, आपको कोई बच्चा पढ़ाते रहता जो चौदह साल से नीचे का होगा, उससे आप काम करवा लो तो किस में आ जाएगा? चाइल्ड लेबर, ठीक है, किस में आ जाएगा? Child labour. किसी फैक्ट्री में बच्चे को डाल दियो, जान का जोखिम है जहाँ पे जो चौदह साल के नीचे का बच्चा है वहां उसको काम करवा ले रहे हो, तो वो चाइल्ड लेबर के कैटेगरी में आ जाएगा। अब एक और बात, चलो डाउट पूछे तो अच्छी चीज़ है, एक और चीज़ यहाँ पे मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ। मेरी खुद की फैक्ट्री है सपोज, वहां मैं किसी बच्चे को लेके गया, दूसरे के बच्चे को लेके, भैया ये काम करना है तुमको, तो ठीक, वो चाइल्ड लेबर के कैटेगरी में आ जाएगा। लेकिन क्या अगर मैं खुद के बच्चे को वहां लेके चल रहा हूं तो वो चाइल्ड लेबर के कैटेगरी में आएगा? या जैसे बहुत सारे सुनार का दुकान आप देखे होगे, सुनार के दुकान में, कपड़े के दुकान में, जिनका कपड़ा का दुकान होता है ना, सिंधी मारवाड़ी जब जैन लोग रहते हैं, उन लोग बचपन से ही जब बच्चा छोटा है, पाँच पाँच छः साल सात आठ साल का है, तब से उसको दुकान में ले जाना चालू करा देते हैं। क्यों? ताकि भैया सीखे कुछ, देखे कैसे ग्राहक आते हैं, कैसे डील करते हैं। वो लोग इतना छोटा सा बच्चा क्या सीखेगा, उनको भी मालूम है, लेकिन कम से कम माहौल से परिचित तो रहेगा। उनको बैठा देते गल्ले पे, बैठ देखो तुम कैसे काम करते हैं। तो क्या वो चाइल्ड लेबर के कैटेगरी में आएगा? मैं पूछ रहा हूँ आपसे।
वो चाइल्ड लेबर के कैटेगरी में नहीं आता, ठीक है। तो साफ साफ सीधा मतलब अगर मैं खुद के बच्चे को काम पे लगाऊं वो चाइल्ड लेबर के कैटेगरी में नहीं आता। क्यों ऐसा नहीं आता, क्यों ऐसा नियम कानून लाया गया है? इसलिए क्योंकि अगर मैं खुद अपने बच्चे को लगा रहा हूँ किसी काम पे, मान के चलो मेरे सोना की दुकान है, सोना चांदी की दुकान है, मैं व्यापारी हूँ और वहाँ पे किसी बच्चे को बैठाता हूँ, तो मैं इसलिए बैठा रहा हूँ क्योंकि ताकि वो व्यापार को समझे, व्यापार को समझे और आगे चल के मेरा मेरा बिजनेस कौन संभालेगा, मेरा बिजनेस कौन संभालेगा, मेरा बिजनेस मेरे बच्चे ही तो संभालेंगे, मेरे बच्चे ही संभालेंगे बिजनेस को। तो उनको मैं जब नियुक्त कर रहा हूँ ना, उनको वहाँ पे काम पे बैठा रहा हूँ, तो इस उद्देश्य से नहीं करा रहा हूँ कि उससे मैं कोई काम ले रहा हूँ उसके चलते मुझे पैसे का लाभ होगा, नहीं, उसको काम सिखाने के पर्पज से मैं वहाँ पर बैठा रहा हूँ गद्दी पे, गल्ले पे या दुकान पे। लेकिन किसी दूसरे के बच्चे के लगा भैया गले में तो नहीं बैठाऊंगा, उससे झाड़ू पोछा करवाऊंगा, उससे काम करवाऊंगा, तो फिर वहां पे मैं उसका भलाई नहीं देखूंगा, वहां पे मैं अपनी भलाई देखूंगा। तो ये जो बच्चे बात की जा रही ना वो दूसरे के हैं, खुद के बच्चे हैं तो चाइल्ड लेबर के कैटेगरी में नहीं आता। फिर वहां पे ये समझा जाता है कि भैया हमारे बिजनेस को ये आगे बढ़ाएगा और अभी से सीखेगा, स्कूल कब पास करेगा, पास करेगा भी कि नहीं करेगा, कॉलेज जाएगा, फिर सरकारी नौकरी की तैयारी करेगा, नहीं लगेगा, उसके बाद आप यहाँ बिजनेस में बैठाओगे उसको तो बहुत लेट हो जाएगा, बिजनेस तो डूब जा रहेगा, ठीक है। ये क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, मेरे ख्याल से ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। चैप्टर टू, अब ये कुछ केसेस में कुछ जगहों पर बाल बच्चे को नहीं लगाना है, ठीक है। सिंपल सा अगर मैं एक पॉइंट बताऊं, पूरा लंबा चौड़ा नाम है, कुछ प्रक्रियाओं में डैश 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 निषेध है, प्रतिषेध है। एक शब्द में इसको एक्सप्लेन करना चाहूं तो प्रोहिबिशन, प्रतिषेध। कहाँ प्रतिषेध सर, किसके प्रतिषेध के बारे में बात कर रहे हो? तो जो बच्चों को काम नहीं करवाना है ना, कहाँ काम काम नहीं करवाना है, कैसे मालूम चलेगा कहाँ काम करवाना है कहाँ नहीं करवाना है? तो ये चैप्टर टू बताता है। और चैप्टर टू के अंतर्गत कहाँ से कहाँ तक सेक्शन है, सेक्शन थ्री से लेकर सेक्शन फाइव में। और जो सेक्शन थ्री है वो किसके बारे में बात करता है, वो इसी के बारे में बात करता है कि भैया बाल श्रम कहाँ कहाँ पे हमको नहीं कराना है, कहाँ कहाँ पे प्रोहिबिटेड है, कहाँ कहाँ पे प्रोहिबिशन है, ठीक है, कहाँ कहाँ पे प्रोहिबिटेड है। अब ये धारा तीन में ही शेड्यूल वन के बारे में बताया गया कि जो शेड्यूल वन में काम मेंशन है ना, जो शेड्यूल वन में काम मेंशन है वहां वहां काम हम नहीं करवा सकते, किससे, बाल बच्चों से, ठीक है। शेड्यूल वन में जो पे लिस्ट बताया गया है, और वो लिस्ट हम देखेंगे कहाँ कहाँ पे काम नहीं है, जो इंपॉर्टेंट काम है हम देख लेंगे, वहां पे बाल बच्चों से काम नहीं करवाया जा सकता, ये सेक्शन थ्री में कहा गया है, ठीक है, सेक्शन थ्री में कहा गया है। इतना क्लियर। अब क्या क्या काम है उसको हम पढ़ लेंगे, ये शेड्यूल वन इसी में मेंशन कर दिया, शेड्यूल वन में जो काम है वो काम प्रोहिबिटेड है, बस बात खत्म, ठीक है। शेड्यूल वन क्लियर। सेक्शन फोर देखते हैं, सेक्शन फोर अमेंडमेंट इन शेड्यूल, जो अनुसूची है, ये अनुसूची की बात करें ना, शेड्यूल वन, ये अनुसूची, इस अनुसूची में क्या है मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ध्यान देते चलना बात तो अनुसूची, क्योंकि ये कानूनी भाषा होता है भैया, बहुत सीखने में तामझाम लगता है। हम विभाग में काम कर चुके हैं, सरकारी विभाग में, तो ये शब्दों से थोड़े से परिचित हैं, तो ईजी में मैं आपको एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ। लेकिन अभी मेरी बातों को नहीं सुनोगे आप, नहीं देखोगे तो आप खुद से पढ़ोगे तो थोड़ा तकलीफदायक होगा, तकलीफ लगेगा, ठीक है। तो मेरी बातों को ध्यान से सुन लेना। तो जो अनुसूची है इसमें अमेंड करने का पावर, अनुसूची में बदलाव करने का पावर, ठीक है, बदलाव करने का, बदलाव करने का पावर किसके पास है पूछा है, उसके बारे में बात करता है सेक्शन फोर। तो सेक्शन फोर क्या बोलता है कि अनुसूची में बदलाव कौन कर सकता है, के, केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट। अब कहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट आएगा, कहां पे स्टेट गवर्नमेंट आएगा और कहां पे अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट आएगा, इन बातों को आप ध्यान रखना। मैं क्या बोल रहा हूं, अमेंडमेंट कौन करेगा अनुसूची एक में, शेड्यूल वन में, वो कौन करेगा, केंद्र सरकार। देखो दो सरकार है, <clears throat> दो सरकार, एक तो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार जिसको बोलते हैं, एक आपका स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। और वो नगरीय निकाय, स्थानीय निकाय की बात नहीं कर रहा हूँ, लोकल बॉडीज की बात नहीं कर रहा हूँ। दो सरकार देखें, भारत स्तर पर इंडिया लेवल पर सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट लेवल पे स्टेट गवर्नमेंट। ये कानून बनाने का काम कौन करता है सेंट्रल लेवल पे, सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट मतलब कौन करेगी, संसद, पार्लियामेंट। अब ये पॉलिटी का टॉपिक हो जाएगा तो इसलिए मैं वहां पर डीप में नहीं जा रहा हूँ, बस सेंट्रल गवर्नमेंट मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट समझना, संसद समझना, ठीक है। और स्टेट गवर्नमेंट मतलब राज्य सरकार इस पे कानून बनाएगी। अब यहाँ पे कई जगह अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट लिखेगा, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, उपयुक्त सरकार, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, इसका हिंदी में तात्पर्य है उपयुक्त सरकार। उपयुक्त सरकार से तात्पर्य ये सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों से है, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों से है, ठीक है। तो कहीं कहीं पे सेंट्रल गवर्नमेंट और कहीं कहीं पे स्टेट गवर्नमेंट। सर कहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट, कहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट? तो अगर मैं मोटा मोटी बताऊं, अगर Railway का केस हो या फिर ऑयल फील्ड माइन ये सब का केस हो, तो उस केस में सेंट्रल गवर्नमेंट उसको हैंडल करता है, उससे संबंधित नियम कानून कौन बनाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट। और स्टेट गवर्नमेंट इसके अलावा जो भी काम बच जाए सब स्टेट गवर्नमेंट हैंडल करता है। बस अभी फिलहाल इतना ध्यान रखना, एकदम डीप में जाने की जरूरत नहीं है। तो क्या बता रहा हूँ, सेक्शन फोर क्या बोलते हैं, अमेंडमेंट इन शेड्यूल, अनुसूची में बदलाव का पावर किसके पास है, power to amend in schedule किसके पास है, वो पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, केंद्र सरकार के पास है। कैसा पावर, जैसे देखो शेड्यूल एक कब कब बनाए होंगे, कब का लिस्ट, बहुत सारे काम है, उसमें कोई एक ऐसा काम छूट गया होगा जो हानिकारक है, उस टाइम सरकार के ध्यान में नहीं आई कि भैया ये काम भी हानिकारक है, इस काम में बच्चों को नहीं लगाना चाहिए।
ठीक है, कोई सा भी छोटा सा उदाहरण दे देता हूँ, वो हो ना हो। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ये घर बनाने का काम है, अभी सामने घर बन रहा है तो मुझे ध्यान आ रहा है, तो सामने घर बन रहा है, उसमें बच्चे को लगा दी। शुरुआत में हो सकता है ये काम शेड्यूल वन में लिस्टेड नहीं था, बाद में सरकार को लगा कि भैया ये जो काम करवा रहे हो ये बच्चे के जान के लिए जोखिम है, कभी भी ईंटा पत्थर उसके ऊपर आके गिर गया तो, तो सरकार को बाद में लगा। अब लिस्ट बन गया तो क्या पत्थर की लकीर हो गया वो कि एक बार लिख दिया और कभी चेंज नहीं होगा? नहीं, ऐसा नहीं है, इसमें अमेंडमेंट किया जा सकता है, ठीक है। बाद में उसको जोड़ भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं, किसी भी काम को जोड़ा भी जा सकता है, घटाया जा सकता है, मतलब कोई प्रकार बदलाव किया जा सकता है, संशोधन किया जा सकता है। तो संशोधन करने की शक्ति, अमेंड करने का पावर किसके पास है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, ठीक है। लेकिन एक बात और ध्यान रखना है, अगर बदलाव करना है, सपोज मैं कोई काम कर रहा हूं, मैं कोचिंग चला रहा हूं, मान के चलो ना, कोचिंग चला रहा हूं, ये अभी उस शेड्यूल में काम नहीं है, यहाँ पे मैंने किसी बच्चे को रख लिया किसी हेल्प के लिए, एक उदाहरण दे रहा हूँ, एकदम रियल एग्जाम्पल मान के बस समझा आपके समझाने के लिए, इतना डीप में क्यों घुस के नहीं पढ़ना, बस आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। मैं यहाँ किसी बच्चे को काम पे रखा हूँ, अब अचानक से सरकार नियम ला देती कि भैया ये भी शेड्यूल वन में शामिल हो गया है, अब ये एक्ट आपको कराओगे तो भैया आपको सजा हो जाएगी, क्योंकि इसमें सजा का प्रावधान भी है, अगर आप काम करवाते हो ना सजा का प्रावधान है, इम्प्रिजमेंट भी, मतलब आपको जेल भी हो जाएगा और फाइनेंशियल आपको पेनल्टी भी देनी पड़ेगी, ठीक। तो अचानक से लिस्ट निकाल दिया, अब मुझे मालूम ही नहीं है, मेरे कान तक पहुंचा ही नहीं खबर, और अगले दिन कोई इंस्पेक्टर आता है, देखा कि भैया तो योगेंद्र सर बाल बच्चे काम करवा रहे, अंदर डालो, फाइन लगाओ, पेनल्टी लगाओ, ऐसा नहीं है। कम से कम कितने महीने की सूचना देनी होगी अगर कोई अमेंडमेंट आता है तो तीन महीने। सर ये तीन महीने की सूचना काहे दे रहे हैं? थ्री मंथ का सूचना देना पड़ेगा। तीन महीने की काहे सूचना दे रहे हैं अगर पूछा जाए? ताकि जो काम करवा रहा है उसको समय मिले। अचानक से कोई काम छोड़ेगा तो भैया उसका काम देखेगा कौन? जो एम्प्लॉयर है उसको भी तो समय मिलना चाहिए कि कोई दूसरा एम्प्लॉय को लाए, लेके आए। इसलिए कहीं भी काम करते हैं, केवल बाल मजदूरी की बात नहीं, कहीं भी, भी काम करते होंगे तो एक नोटिस पीरियड देना होता है कि भैया एक महीने पहले आपको बताना है कि छुट्टी, आप छुट्टी मारो, बोलता हूँ छुट्टी नहीं, जॉब छोड़ रहे हो, काहे, ताकि उनका सब्सटीट्यूट ढूंढा जा सके, ठीक है। तो ये सेक्शन फोर में <clears throat> मेंशन है। और सेक्शन फाइव, सेक्शन फाइव देखते हैं। इस सेक्शन फाइव में child labour technical advisory committee, spelling हो सकता है आपको अच्छा ना दिखे तो उससे स्पेलिंग और राइटिंग से कोई लेना देना नहीं, ठीक है, पीडीएफ में आपको दिख जाएगा। फिलहाल ये इजी लैंग्वेज में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। Child labour technical advisory committee ये क्या है? सलाहकार समिति है। क्या है? सलाहकार समिति।
ठीक है, सलाहकार समिति, child labour technical advisory committee, जो चाइल्ड लेबर है बाल श्रम संबंधी, बाल श्रम संबंधी क्या है, एक प्रकार की ये सलाहकार समिति है। सर इसका क्या काम है, क्या चीज़ है ये? <clears throat> अब देखो सरकार के पास बस यही काम है क्या कि कौन सा काम हानिकारक है बच्चों के लिए वो ढूंढा जाए, कौन सा नहीं है वो ढूंढा जाए, अगर है भी तो उसके लिए क्या नियम कानून बनाया जाए, कितना सजा देना चाहिए, कितना पेनल्टी फाइन लगाना चाहिए, बस यही काम रह गया है। उसके पास तो बहुत काम है ना। तो इस संबंध में राय देने वाला काम कौन करेगा, राय देने का काम कौन करेगा, राय देने का काम करेगी ये सलाहकार समिति। ठीक है, जो सलाहकार समिति सिर्फ सलाह देने का काम करेगी ना, ये वर्ड याद रखना, सलाहकार समिति, जिसका गठन कौन करता है, फॉर्मेशन कौन करेगा, इसका फॉर्मेशन करेगा केंद्र, केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट। सीजी मतलब छत्तीसगढ़ नहीं है, सीजी मतलब यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट है। ठीक है, फॉर्मेशन कौन करेगा, केंद्र सरकार। अब फॉर्मेशन होंगे तो इसमें कितने मेंबर होंगे, तो याद रखना कभी कभार ऐसे होता है ना, जैसे अभी तो ऐसे प्रथा प्रचलित नहीं है, ज़्यादातर कोई दो बच्चे, तीन बच्चे, चार बच्चे, पांच बच्चे रखते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। लेकिन पहले ज़माने में दादा नाना ऐसे टाइम देखोगे तो लोग पूरा एक क्रिकेट टीम खड़ा कर देते थे, वन प्लस टेन, ठीक है, ग्यारह लोग को खड़ा कर देते थे। हाँ, तो <clears throat> खास करके हम लोग भी जब बाल बच्चे थे, छोटे थे, तो पूछते थे भैया तुम्हारे दादा, बोलते थे इतने बच्चे, अरे भैया तुम्हारे दादा तो बहुत मेहनती हैं, ऐसे चिढ़ाते थे। ठीक है, तो याद रखने के पर्पज से इसको याद रखना वन प्लस टेन, बाल बच्चे चिल्ड्रन, वहां से ग्यारह बच्चे, क्रिकेट टीम याद रख सकते हो, वन प्लस टेन, एक कैप्टन होता है कि नहीं होता है, और दस अदर प्लेयर होते हैं, अदर टीम होते हैं। बस वैसे ही इसमें एक क्या होगा, हेड होगा, एक अध्यक्ष होगा और बाकी दस सदस्य होंगे। ठीक है, फॉर्मेशन केंद्र सरकार और सेंट्रल गवर्नमेंट। अभी फिलहाल कितना, एक प्लस दस, ये स्थिति है। ठीक है, वन प्लस टेन रहते हैं, मतलब टोटल कितने मेंबर, ग्यारह, एक अध्यक्ष रहेगा, एक हेड रहेगा और बाकी दस अदर मेंबर रहेंगे। ठीक है, ये बात ध्यान रहेगी। फॉर्मेशन कौन, केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी। किस टाइप का फॉर्मेशन रहता है, क्या स्ट्रक्चर रहता है, वन प्लस टेन का आप नियम याद रखिएगा। ठीक है, अब देखो ये सलाह देने की काम करते हैं, सलाह देने का काम करती है। अब अगर ये कोई सलाह दिया, सरकार को कोई सलाह दिया कि जैसे बच्चों के लिए अगर कोई बच्चा काम कर भी रहा है तो इतने घंटे काम होने चाहिए, नहीं होने चाहिए, तो सलाह तो दे दिया, लेकिन वो सलाह सरकार को क्या मानना कंपलसरी है, क्या ऑब्लिगेटरी है, क्या बाध्यकारी है? नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ सलाहकारी है, बाध्यकारी नहीं है, एडवाइजरी है, ऑब्लिगेटरी नहीं है। ठीक है, तो ये सिर्फ सलाह देने का काम करेंगे, मानना नहीं मानना सरकार के ऊपर है। ठीक है, ये बाध्यकारी नहीं है, ऑब्लिगेटरी नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ एडवाइजरी है, सलाहकारी है, इसलिए नाम ही दिया गया है एडवाइजरी कमेटी, सलाहकार समिति। कोई बाध्यकारी कमेटी लिखा हुआ है क्या, समिति लिखा हुआ है क्या? नहीं लिखा हुआ है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। अब देखो ऐसा हो सकता है कि ये समिति के पास बहुत ज्यादा काम रह जाए, अकेले ये भी थोड़ी हैंडल करेगा, पूरे देश में हैंडल करना इसको, तो ये अपने अंडर एक और उप समिति भी बना सकती है, सब कमेटी बोलेंगे, उप समिति सब कमेटी बने जाएंगे। ठीक है, वो भी बना सकती है। ठीक है, अब उसका भी फॉर्मेशन देख लिया जाएगा, बाद में पढ़ लेंगे, उतना डीप नहीं जाने की जरूरत है, इतना मैंने बता दिया, इतना काफी है। सेक्शन फाइव के बाद नेक्स्ट सेक्शन पढ़ना है।
चैप्टर थ्री के अंतर्गत, जिसमें कहाँ से कहाँ धारा अगर पूछा है तो क्या नाम है, तो बस अगर शॉर्ट में बोलूं तो रूल्स एंड रेगुलेशन है कुछ। इसमें पहला सेक्शन क्या पढ़ेंगे, सेक्शन सिक्स। अब ये चैप्टर थ्री जिसका रूल्स रेगुलेशन बोल दिए छः और तेरह, ये है क्या चीज़ सर? अभी तो आप बोल रहे हो कि काम नहीं करा जाएगा, अब जब काम नहीं करा जाएगा तो फिर रूल और रेगुलेशन की बात क्या? तो मैंने आपको शुरू में ये बताया कि शेड्यूल वन एक लिस्ट है जिसमें वो सारे काम मेंशन है जिनमें बच्चों को लगाया नहीं जाएगा, बच्चों से काम नहीं कराया जाएगा। लेकिन उस शेड्यूल, उस लिस्ट के बाहर जो कोई काम है उसमें तो कराया जा सकता है। तो उसमें चौदह साल से नीचे के बच्चों को काम कराया जा सकता है, इस बात को आपको ध्यान रखना है, काम कराया जा सकता है। तो वो काम कराएंगे जरूर, लेकिन उसके लिए बहुत सारे नियम शर्तें हैं, रेगुलेशन है, रूल्स है, रेगुलेशन है उसके लिए, ठीक है। जैसे अगर आप काम करवा रहे हो ना किसी बच्चे का, तो मैंने अभी बताया पूरी जानकारी उसको देना है, रूल्स एंड रेगुलेशन पूरा फॉलो करना पड़ेगा आपको, जानकारी देना है इंस्पेक्टर को पूरा, उसका एड्रेस, नाम, पता, कितने दिन काम करता है, कितने घंटे काम करता है, क्या टाइम पीरियड रहता है उसका काम करने का, कितने घंटे उसको ब्रेक देना होता है, कितने दिन उसको सप्ताह में छुट्टी मिलती है, क्या सैलरी दिया जाता है, सारी जानकारी उसको देनी पड़ती है, ठीक है। तो ये जो नियम कानून रूल्स एंड रेगुलेशन देख रहे हैं ना, वो इसके अंतर भाग तीन के अंतर्गत पढ़ेंगे। और भाग तीन के अंतर्गत जो पहला हमको धारा पढ़ना है, धारा छह। अब धारा छह, ये धारा छह क्या बोलता है कि इससे पहले जितने भी प्रोहिबिशन हम लोगों ने पढ़े ना, प्रतिषेध, वो इसमें लागू नहीं होंगे, तभी तो काम होगा क्या, तभी तो क्या होगा। तो सेक्शन सिक्स में क्या है अगर पूछा जाए तो, सेक्शन सिक्स क्या है, भाग तीन की जितनी भी धाराएं हैं, मतलब सेक्शन सिक्स से सेक्शन थर्टीन जो बन रहा है वो अनुसूची एक के विषयों में लागू नहीं होगी। अनुसूची एक मतलब शेड्यूल एक के विषय में लागू नहीं होगी। सर क्या लिखे, अभी तो बताया मैंने, शेड्यूल एक में वो सारे काम हैं जिसमें हमको भैया काम करवाना ही नहीं है, बच्चों से काम करवाना ही नहीं है। लेकिन मैंने बताया शेड्यूल एक के अलावा भी बहुत सारे काम है ना, वो सारे काम करवा सकते हैं। तो वो जो काम करवाएंगे उससे रिलेटेड बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन है, जिनका मेंशन कहाँ पे है, जिसका मेंशन किसमें है, चैप्टर थ्री में है, जिसमें चैप्टर थ्री में सेक्शन सिक्स से सेक्शन थर्टीन तक है रूल्स एंड रेगुलेशन मेंशन। तो ये जो रूल्स एंड रेगुलेशन है किसी भी तरीके से शेड्यूल वन में जो काम दिया गया ना उसमें लागू नहीं होगा, उसमें तो काम ही नहीं कराया जा सकता भैया, काम ही नहीं कराना है। तो काहे इंफॉर्मेशन देने वाली बात, जैसे इसमें आगे पता चलेगा आपको कि अगर कोई बच्चे को रख रहे हो ना चौदह साल से नीचे को, तो इंस्पेक्टर को जानकारी देनी होती है, ठीक है। जो इंस्पेक्टर इस संबंध में जो काम कर रहा है, निरीक्षक है, उसको जानकारी देनी होती है आपको, आगे फॉरवर्ड करना पड़ेगा कि इस बच्चे को काम करा रहे हो मैं। तो शेड्यूल वन रहेगा तो बात ही खत्म हो जाता है कि भैया काम कराना नहीं है, रूल्स एंड रेगुलेशन में बात क्या, तो वही सेक्शन सिक्स बोलता है कि भाग तीन में जितने भी धाराएं हैं, जितने भी सेक्शन हैं, वो अनुसूची एक के विषय में लागू नहीं होंगी, ठीक है। आगे देखते हैं सेक्शन धारा सात, इसमें क्या है, वर्किंग पीरियड है, कितने घंटे काम कर सकता है, कार्य करने का। इसमें देखो चार बातें आपको ध्यान रखनी है, चार से पांच बातें आप ध्यान रखनी है। पहली बात क्या, सेक्शन सेवन क्या है, सेक्शन सेवन में कार्य करने का समय है। याद रखना है तो सिंपल एक चीज रखना, सात से सात, सात से समय, सात से सात, सात से समय, सात से सात, सात से समय। और एक सेक्शन आठ आएगा, सेक्शन एट, तो सप्ताह में सात दिन होते हैं ना, लेकिन आठवें में सप्ताह में कितने दिन छुट्टी मिलेगी उसके बारे में सेक्शन एट मेंशन करता है। तो वैसे मैंने याद कर लिया सेक्शन सेवन में सात से सात, सात से समय, तो कार्य करने का समय बताया गया, कार्य करने का समय क्या होना चाहिए उसके बारे में बात करता है, और उससे रिलेटेड थोड़े से नियम कानून है उसको देखना है। सेक्शन सेवन में क्या, धारा सात में क्या है, पहला चीज, कोई भी बच्चा है तीन घंटे काम करेगा फिर उसको एक घंटे ब्रेक देना होगा। टोटल काम की बात नहीं कर रहा हूँ, टोटल काम तो छह घंटे के, दिन में लगातार काम करा रहे हैं, तीन घंटे काम कराने के बाद उसको एक घंटे का कंपलसरी इंटरवल देना ही है, एक घंटे का ब्रेक रहना है, भैया नाश्ता पानी जो तुम करना है कर लो। दूसरा, पूरे दिन में, पूरे दिन में कितने घंटे काम नहीं कराना है, तो छह घंटे से ज़्यादा काम नहीं कराया जा सकता, ठीक है, छह घंटे से ज़्यादा काम नहीं करा सकते। पहली बात क्या बोल रहा हूँ, तीन घंटे काम किया उसके बाद एक घंटा उसको ब्रेक देना है, मतलब लगातार छह घंटे काम करा सकते हैं, तो ऐसा नहीं कि छह घंटे बस उसको रगड़े जा रहे हैं, बीच में कोई ब्रेक नहीं दे रहे हैं। और हमारे यहाँ की स्टाफ मेरे तरफ देख रहे हैं कि भैया हमको तो ऐसा नहीं मिलता, तो तुम लोग बाल बच्चे नहीं हो बेटा, है ना, सब चौदह साल के ऊपर हो, डोकरे ढाकरे हो गए तुम लोग, ठीक है। तो इधर उम्मीद भरी निगाहों से देख रहे हैं मेरे स्टाफ कि यहाँ कोई ऐसा प्रावधान मिल जाए जो हम जाके शिकायत करें तो सर से थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा वसूल सकें, तो ऐसा नहीं है संभव, ठीक है। तो तीन घंटे फिर एक घंटे का ब्रेक, टोटल काम छः घंटे से ज़्यादा नहीं कराना है, ठीक है। ये क्या पॉइंट लिखा, इवनिंग में सात बजे से लेकर सुबह आठ बजे तक, इस बीच में काम नहीं करा सकते, मतलब नाइट शिफ्ट वाला कोई रोल नहीं है, ठीक है। इवनिंग सात बजे, सात बजे से पहले छोड़ना होगा उनको, है ना, सात बजे के बाद काम नहीं करा रहे हैं, ठीक है। और मॉर्निंग में आठ बजे से पहले बेचारे को आराम से सोने देना है, ठीक है, उससे पहले नहीं बुलाना है, ठीक है। तो तब ये बात भी आपके लिए लागू नहीं होगा, आपको आठ बजे पहुंचना है।
और ओवर टाइम भी नहीं कराया जा सकता। ओवर टाइम क्या सर, ओवर टाइम मतलब क्या? जैसे आपके कभी मम्मी पापा कोई जॉब में होंगे तो आपको मालूम होगा कि ओवर टाइम करते हैं तो उसका कुछ पैसा बनता है, सैलरी बनता है, चाहे गवर्नमेंट में चाहे प्राइवेट में। ओवर टाइम करवा रहे तो जितना डिसाइडेड है फिक्स है उतना तो काम करते ही हैं, ठीक है। ओवर टाइम कराएं तो उसका पैसा मिलता है, ठीक है। आप लोग बेटा ओवर टाइम नहीं करते हो, आप लोग और एक्स्ट्रा छुट्टी मारते हो, ठीक। <clears throat> तो ओवर टाइम कराया जाता है। ओवर टाइम नॉर्मल कराए, नॉर्मल बच्चों से कराए, नॉर्मल लोगों से कराए चलेगा, लेकिन ये जो बच्चे हैं ना चौदह साल से नीचे, उनसे ओवर टाइम नहीं कराया जा सकता पैसे का लालच देके। पैसा भी नहीं देना, काम भी नहीं करवाना है, ठीक है। जितना छः घंटा फिक्स कर दिया ना तो छः घंटा, ओवर टाइम जैसा कोई भी प्रावधान नहीं है, उनको किसी प्रकार से लालच नहीं देना कि भैया इसके छः घंटे के ऊपर काम करोगे तो एक्स्ट्रा पैसा मिलेगा। ये सब बातें ध्यान रखनी है आपको। तीन घंटे फिर एक घंटे का ब्रेक, टोटल छः घंटे से ज़्यादा काम नहीं करा सकता। इवनिंग सात बजे से मॉर्निंग आठ बजे के बीच काम नहीं करा सकते, मतलब नाइट शिफ्ट नहीं करा सकते, ओवर टाइम नहीं करा सकते। और पांचवा पॉइंट, कोई अलग अलग जगह में काम नहीं करा सकते, अलग अलग जगह में, अलग अलग जगह में काम नहीं करा सकते एक ही दिन में। जैसे भैया एक दिन में मेरा ये शॉप है, ये शॉप है, भैया पहले यहाँ काम कर लो फिर उधर जा लो, तो ऐसा हैरेसमेंट नहीं होगा कि इधर जा रहा है फिर इधर जा रहा है, हर जगह काम नहीं होगा, ठीक है। एक ही वर्किंग प्लेस रहेगा उसका, ठीक है, एक ही जगह वर्किंग प्लेस रहेगा। तो ये धारा सात कहता है। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं धारा आठ पे। यहाँ तक किसी कोई तकलीफ समस्या इधर तब्बू देखो बताओ, कोई चैट सेक्शन में कोई नहीं, कोई अपना स्टेट बताया कहाँ से है? मुकेश जी छत्तीसगढ़ से हैं। बाकी के बाकी क्या कर रहे हो, चिंगम खा के बैठे हुए हो, हैं, बोल नहीं पा रहे हो, टाइप नहीं कर सक रहे हो, कोई को पूछ रहा हूँ तो फिर लाइव आने का मतलब क्या होगा? मैं सवाल कर रहा हूँ आप जवाब नहीं दे रहे हो। हम्म। कहाँ से? हिसार के हरियाणा। कौन कौन है हिसार से? मुस्कान, ठीक है मुस्कान मैम, चलिए जान के अच्छा लगा। शुभम हिमाचल प्रदेश से, चलिए ठीक है। पंकज जी छत्तीसगढ़ से, चलिए जान के अच्छा लगा कि छत्तीसगढ़ से बाहर से भी स्टेट से आए हैं। और एक बात बताऊँ मैं आपको, आपको जान के अच्छा भी लगेगा और मेरे ऊपर भरोसा भी होगा। मैं अभी तक जो डील कर रहा था ज़्यादातर छत्तीसगढ़ के एग्जाम पे डील कर रहा था, लेकिन मैंने सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम्स भी निकाले हुए हैं, Railway का, SSC का। लेकिन मैं ज़्यादातर फोकस किया अपने सीजी गवर्नमेंट के जितने भी एग्जाम्स हैं, CGVYAPAM के। हमारे यहाँ एक एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी है CGVYAPAM और सीजीपीएससी, स्टेट पीएससी। जैसे यूपीएससी होता है वैसे ही स्टेट पीएससी होता है, ठीक है। तो स्टेट पीएससी के रिटर्न एग्जाम में मैंने 5th Rank स्कोर किया हुआ है और CGVYAPAM में दो बार टॉप किया हुआ है। 2022 पिछले साल 1st Rank स्कोर किया हुआ है और 2018 में 2018 में 2nd Rank आया। जब मेरी उम्र 23 साल थी तब मैंने पूरे छत्तीसगढ़ में टॉप किया है अपने स्टेट पे। इसके अलावा अगर टोटल कुल मिला के जॉब देखा जाए तो मैंने 16 गवर्नमेंट जॉब क्लियर किए हुए हैं, जिसमें ज्वाइन सिर्फ और सिर्फ एक ही जॉब किया और वो भी मैं रिज़ाइन दे चुका हूँ, ठीक है। तो कोई शिकायत मत कर देना क्योंकि जॉब करते करते पढ़ाया नहीं जा सकता, ठीक है। तो मैं जॉब रिज़ाइन कर चुका हूँ लास्ट दिसंबर 2022 में।
हाँ तो हाँ दिसंबर 2022 में मैंने रिजाइन कर दिया हुआ है, डेढ़ साल हो गया, और वहाँ से डेढ़ साल से मैं डेढ़ से दो साल से अपना कोचिंग रन कर रहा हूँ। तो आप मेरे ऊपर विश्वास कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं अपना जॉब लगा सकता हूँ तो आपका भी लगवा सकता हूँ, तो मैं जितना पढ़ाऊँगा उतना आपके लिए काफ़ी रहेगा, ठीक है। और आपसे जुड़ के अच्छा भी लगा जो दूसरे स्टेट है। ये मेरा पहला प्रयास है छत्तीसगढ़ के बाहर किसी एग्जाम को थोड़ा डीप में कवर कराने का। मैंने जिम्मा लिया हुआ है। SSC Railway का क्या है, टॉपिक सिमिलर रहता है, सेम रहता है। CGVYAPAM में तो हम ज़्यादातर ज़्यादा एग्जाम ज़्यादा टॉपिक्स पढ़ते हैं, ज़्यादा सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं, उसमें और एडिशनल सब्जेक्ट्स होते हैं, उसको पढ़ते पढ़ते ही SSC और Railway की तैयारी हो जाती है। बट ये ऐसा सिलेबस है जिसमें थोड़ा सा अलग वैरायटी के टॉपिक्स हमको देखने को मिले, तो ये मेरा पहला प्रयास है। यकीन मानिए मेरे से पढ़ के आपको कभी पछतावा नहीं होगा, चीज़ें आसानी से याद होंगी, ठीक है, कोई तकलीफ नहीं होगा। कोई डाउट रहेगा तो आप बताइएगा, और अच्छा लगा रिप्लाई किए, और आपसे कॉन्टैक्ट मैं करूँगा, पर्सनली बात भी करूँगा जितने भी स्टूडेंट्स हैं, ठीक। कहाँ तक देखे थे? सेक्शन सेवन तक, सेक्शन एट देखते हैं। अब सेक्शन भी याद करते चलना, बस एक बार सुन लेना, आपको परमानेंट याद रहेगा। सात से सात, सात से समय देखे थे, सप्ताह में सात दिन होते हैं, लेकिन धारा आठ में, धारा आठ में सेक्शन एट में मेंशन है, क्या मेंशन है सेक्शन एट में? सेक्शन एट में मेंशन है कि सप्ताह में कितने दिन उनको छुट्टी मिलना चाहिए, सप्ताह में एक वीक में उनको कितने छुट्टी मिलनी चाहिए। तो सप्ताह में कितने दिन की छुट्टी मिलेगी? एक दिन की, वन डे लीव रहेगा, ठीक है, एकदम वीकेंड दो दिन छुट्टी, सैटरडे संडे ऐसा नहीं है, इतना भी आराम नहीं है जैसे ज़्यादातर IT sector में रहता है ना, संडे सैटरडे संडे ऑफ, एक दिन छुट्टी रहेगी। कोई डेट फिक्स है क्या संडे मंडे? नहीं, किसी का काम भैया संडे को ही ज़्यादा रहता है, है ना, तो संडे मंडे वाला नहीं, सप्ताह में एक दिन की छुट्टी रहेगी। ये कौन सी धारा बोलती है? धारा आठ बोलती है, ठीक है, धारा आठ ये बात करते हैं। अब <coughs> इस पॉइंट को मैं यहीं तक रोक रहा हूँ, जितने आसान भाषा में समझाना था वो मैंने बता दिया। अगर चाहें तो अपनी भाषा में नोट कर सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं, समय है आपके पर्याप्त, समय आपके पास अगर पर्याप्त है तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हो ईजी लैंग्वेज में, ठीक है। बाकी जो किताबी भाषा है, जो मैंने नोट्स बनवाया हुआ है उससे भी थोड़ा बहुत देख लेते हैं पॉइंट्स, अगर कुछ छूट गया होगा तो। बाकी ईजी लैंग्वेज में मैंने समझाने का प्रयास किया है। यहाँ तक समझ आया किसी को कोई दिक्कत, मैं इस पर रिपीट कर रहा हूँ, कोई दिक्कत हो तो बताइए, कोई कमेंट करके बता सकते हो, ठीक है। कोई कमेंट आएगा तो तब वो बता देना, मैं आगे बढ़ता हूँ। क्या पढ़ रहे थे? बाल श्रम प्रतिषेध अधिनियम 1986, the child labour prohibition and regulation act 1986। मुख्य बिंदु क्या है, ये किसके लिए लाया गया? बालों की, बालकों की सुरक्षा के लिए, है ना, प्रोटेक्शन के लिए लाया गया। किसके लिए? बाल बच्चों के लिए, चाइल्ड के लिए, चिल्ड्रंस के लिए, ठीक है। ये हिंदी में भले पॉइंट लिखा हुआ है लेकिन समझने योग्य है, इसको आप ध्यान रखिएगा। चौदह साल से कम उम्र के बच्चे को किसी भी अवैध पेशे और संतावन प्रक्रियाओं में जिन्हें बच्चों के लिए अहितकर माना गया है उनके नियोजन को निषिद्ध बताया। संतावन प्रक्रियाओं, ये लिस्ट है, इसमें कम ज्यादा होते रहता है, वो शेड्यूल एक की बात की ना, उसके बारे में बता रहा है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौबीस में कारखानों में बच्चों के नियोजन पर प्रतिबंध लगाने का प्रावधान है। मैंने बताया था आर्टिकल चौबीस, वहां पे सेक्शन वर्ड यूज नहीं कर रहा हूँ, उसको आर्टिकल बोलना, सबके अलग अलग नाम है, ठीक है, चीज एक ही है, उसके अंतर्गत पॉइंट है, टॉपिक है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन वाला जो चैप्टर रहता है ना, उसको चैप्टर ना बोल के पार्ट बोलते हैं, पार्ट एक, पार्ट दो, पार्ट तीन, जैसे यहाँ पे चैप्टर पढ़ रहे हैं। और जो उसके सेक्शन है उसको आर्टिकल का नाम दिया गया है। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट थ्री जिसमें क्या मेंशन है, फंडामेंटल राइट्स, तो उस फंडामेंटल राइट्स में एक सेक्शन है सेक्शन 24, इसमें भी ये बात बताया गया है। क्या बात बताया गया है कि कोई भी कारखाने में बच्चों को काम पे नहीं लगाना है। ये सिर्फ हानिकारक काम पे है, लेकिन जो वर्तमान कानून है वो बहुत सारे जगहों पर काम पे प्रतिषेध लगाता है कि बच्चे वहां काम नहीं कर सकते। बाल श्रम निषेध दिवस, ठीक है, ये क्या है, world day against child labour. बाल श्रम दिवस मत कर देना, नहीं तो श्रम दिवस बाल बच्चे कराने वाला जाएगा। निषेध दिवस, world day against child labour, ठीक है, against child labour, L A B O U R है। दुनिया भर में सौ से ज्यादा देश इसको मनाते हैं, और कब मनाते हैं, बारह जून को, ठीक है, कब मनाया जाता है, बारह जून। तो उससे रिलेटेड पॉइंट्स से तो मैंने लिख दिए, मैं अलग अलग जगह से अलग अलग फैक्ट्स इकट्ठा करने का प्रयास कर रहा हूँ, ठीक है, मेरी कोशिश है कि अलग अलग फैक्ट्स हैं ताकि आपका मार्क्स यहाँ पे ना चुके। और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, इस बात को नोट डाउन कर लीजिए जो भी देख रहे हैं, ये कॉम्पिटिशन का फील्ड है, ठीक है, मैं अपना अनुभव शेयर कर रहा हूँ आपसे। ये कॉम्पिटिशन का फील्ड है और कॉम्पिटिशन के फील्ड में एक ही चीज़ है, आपको कम्पीट करना है, आपको अच्छा नहीं बनना है, आपको बेहतर बनना है। अगर कोई एक लाख, अगर जैसे अगर हम अपने स्टेट की बात करूं, मेरे स्टेट में आमतौर पे ढाई लाख तीन लाख लोग एग्जाम दिलाते हैं, ढाई लाख तीन लाख चार लाख ऐसे भेड़ बकरी के तौर पे दिलाते हैं। Railway में तो करोड़ों में हो जाते हैं ना, यहाँ ढाई लाख तीन लाख लोग रहते हैं। अब अगर मैं एग्जाम देने जाता था तो मैं मेंटेलिटी ये रखता था कि भैया मेरे को अच्छा नहीं बनना है, बेहतर बनना है। किनसे बेहतर बनना है? अगर कोई एक लाख भी एग्जाम दिला रहे हैं, तीन चार लाख में एक लाख थोड़ा सीरियस पढ़ने वाले हैं, एक लाख में मुझे निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे लोग को पछाड़ना है, तब जाके मैं टॉप करूंगा। ये मेंटेलिटी थी मेरे अंदर और यही मेंटेलिटी आपके अंदर भी आनी चाहिए। तो जैसे जो पूछ रहे थे ना कि क्या क्या पढ़ना चाहिए, वो सभी चीज़ें पढ़ेंगे जो बाकी भी पढ़ रहे हैं, वो सभी चीज़ें पढ़ रहे हैं जो बाकी को आसान लगे, वो सभी चीज़ें पढ़ेंगे जो बाकी को ईजिली याद हो जाए, लेकिन उसके अलावा वो चीज़ भी पढ़ेंगे जो बाकियों से याद नहीं हो रहा है, जो बाकियों को कठिन लग रहा है। मतलब उन चीज़ों को भी पढ़ना है जो बाकी पढ़ रहे हैं और उन चीज़ों को भी पढ़ना है जो बाकी नहीं पढ़ पा रहे हैं, जिनको थोड़ा सा कठिन लग रहा है। वो हिस्सा कौन सा है? ये चाइल्ड लेबर वाला, POCSO act and so on, जितने भी इससे संबंधित प्रावधान है, दस क्वेश्चन दस टॉपिक, वो तो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं, क्योंकि एज दिलाने का काम यही करेगा, ठीक है, यही करेगा। और हिटलर का एक कोट था, if you don't have an if you don't have a competitive edge, if you don't have a competitive edge do not compete. Compete ही मत करो अगर आपके पास कॉम्पिटिटिव एज नहीं है तो फिर आगे कैसे बढ़ोगे? अच्छे बढ़ने से काम नहीं चलेगा यहाँ पे, अच्छे बनने से काम नहीं चलेगा, बेहतर बनना है। कोई रेस दौड़ रहे हो तो आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड पोजीशन आना है, तो आप अच्छा भाग रहे हो नहीं भाग रहे हो उससे कोई मतलब नहीं, आपको और जितने भी वहाँ पे एथलीट्स हैं उसको पछाड़ना पड़ेगा। तो कॉम्पिटिशन के फील्ड में तो इस बात को ध्यान रखिएगा, <clears throat> ठीक है। चलिए, बाल श्रम प्रतिषेध अधिनियम 1986, टोटल सेक्शन कितने हैं? 26। टोटल चैप्टर्स कितने हैं? 4 चैप्टर हैं। लागू तिथि इनैक्टमेंट डेट कब है पूछा है तो 23 दिसंबर 1986। और शेड्यूल कितने हैं अगर शेड्यूल पूछा जाए तो शेड्यूल 1 है, ठीक है। ऐसे कार्य उल्लेखित हैं जो, अच्छा शेड्यूल 1 के बारे में बता रहा है, इसमें ऐसे कार्य उल्लेखित है जो 14 साल से कम आयु वर्ग के बच्चों को नहीं कराया जाना है, ठीक है। उसके बारे में कहाँ लागू होगा तो पूरे संपूर्ण भारत में ये नियम कानून लागू होगा। भाग 1 चैप्टर 1 देख लेते हैं, अध्याय 1 प्रारंभिक, जो कि इसका नाम क्या है, चैप्टर 1 का नाम क्या है, प्रीलिमिनरी प्रारंभिक, जिसमें कितने सेक्शन है, 1 और 2, दो ही सेक्शन है। धारा 1 सेक्शन 1 क्या बोलता है, short title extent and commencement. Short title क्या है, child labour prohibition and regulation act 1986। कहाँ एक्सटेंट है तो extend to the whole of India, और एक्सेप्ट जम्मू कश्मीर वाला कोई पॉइंट नहीं है। कमेंसमेंट, कमेंसमेंट क्या है, कमेंसमेंट क्या है, कमेंसमेंट कब होगा, कमेंसमेंट मतलब कब लागू होगा, ठीक है। जैसे एक्सटेंट है, कमेंसमेंट को हम इनेक्टमेंट भी बोलते हैं, मतलब इनेक्ट हुआ कब, वो एक्ट लागू हुआ। तो कमेंसमेंट कब कमेंस हुआ, कमेंस करना मतलब स्टार्ट करना होता है, तो कमेंसमेंट है 23 दिसंबर 1986। धारा 2 परिभाषा डेफिनेशन की बात करता है, जिसमें मेन एक डेफिनेशन याद रखना चाइल्ड का, ऐसे बच्चे जिसकी उम्र 14 साल से कम है उन बच्चों को क्या बुलाता है, चाइल्ड बुलाता है, बालक बुलाता है। और चाइल्ड लेबर बाल श्रम क्या कहलाएगा, इन्हीं बच्चों से काम लेना बाल श्रम कहला गया, ठीक है, बस इतना ही बात है। तो जो मुस्कान मैडम डाउट पूछ रही थी वो ये नोट क्या है, अनुसूची 1 में जो भी कार्य वर्णित है उन कार्यों को 14 साल से कम उम्र के बच्चों से करवाया जाता तो उन कार्य को हम, उन कार्य नहीं है, कार्य को हम क्या कहेंगे, बाल श्रम कहेंगे। ये ऐसे पॉइंट जो हिंदी में लिखे हैं, अब ये समझने वाले पॉइंट है, याद करने वाले पॉइंट नहीं है। जो भी याद करने वाला पॉइंट है ना उसको मैं इंग्लिश हिंदी दोनों में लिखूंगा, बता दूंगा, अगर नहीं भी लिखा होगा तो बता दूंगा। तो बाइलिंगुअल चल रही है क्लासेस, और मैं खुद इंग्लिश मीडियम का हूँ, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। तो मुझे खुद कंफर्टेबल फील होता है इंग्लिश में, लेकिन मैं हिंदी इंग्लिश दोनों को मिक्स करके चल रहा हूँ, तो आप वाद विवाद नहीं करेंगे इसमें कि सर हिंदी में लिखा हुआ इंग्लिश में भी चाहिए। तो ये समझने वाला बात है जो बता दिया। जो कार्य अनुसूची 1 में शामिल नहीं है, मतलब शेड्यूल 1 में जो चीज़ इंक्लूडेड नहीं है, जो काम शामिल नहीं है, उन काम को 14 साल से कम के बच्चों को नहीं कराया जाना है, नहीं कर सकते। कुछ नियमों के अधीन ही कार्य लिए जाएंगे, जैसे कार्य के घंटे, अवकाश पहले से तय होंगे। ये क्या बोल रहा है, जो शेड्यूल 1 में शामिल नहीं है, जो शेड्यूल 1 में शामिल है उसमें तो काम नहीं कराया जा सकता। जो शेड्यूल 1 में काम, जो शेड्यूल 1 में काम शामिल नहीं है, जो मेंशन नहीं है, उन कामों को बच्चों से कराया जा सकता है, भले वो 14 साल से कम के बच्चे ही क्यों ना हो। लेकिन, लेकिन कुछ शर्तें हैं, कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है। क्या टर्म्स एंड कंडीशन है कि फिक्स डिसाइडेड है कि भैया कितने उनके वर्किंग आवर्स होंगे, कितने घंटे काम करेंगे। जैसे मैंने बताया 6 घंटे से ज़्यादा काम नहीं कराना है, 3 घंटे काम कराया उनके बाद उनको एक ब्रेक देना है, ठीक है, इस तरीके से होगा। अवकाश पहले से तय करने होंगे, अवकाश पहले से तय करने होंगे मतलब छुट्टी पहले से तय करने होगा कि भैया सप्ताह में एक दिन तो छुट्टी तुमको मिलेगी और इस दिन मिलेगी, ठीक है, <clears throat> इतना दिन, इतना क्लियर। अध्याय भाग दो, भाग दो कुछ उपजीविकाओं और प्रक्रियाओं में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध, prohibition of employment of children in certain occupations and processes.
इसको लगा मुझे हिंदी इंग्लिश में कन्वर्ट कराना, करवा दिया क्योंकि इंपॉर्टेंट है। चैप्टर टू के बारे में बात कर रहा है जिसमें कौन से सेक्शन है, सेक्शन थ्री से सेक्शन फाइव है। ये चैप्टर टू का नाम क्या है, prohibition of employment of children in certain occupation and processes. ये प्रोहिबिशन वर्ड को बस याद रखना, ये की वर्ड है, इसको याद रखना, बाकी तो समझ आएगा। प्रोहिबिशन किसकी प्रोहिबिट करने की बात कर रहे हैं, बच्चों की, किस लिए, काम कराने के लिए, है ना, तो ऑक्यूपेशन, ये ध्यान रहेगा आपका। तो धारा तीन सेक्शन थ्री क्या बोलता है, उपजीविकाएं या व्यवसाय प्रक्रियाएं जिनमें बाल मजदूरी की मनाही है, चौदह साल से कम काम करने वाले वो कार्य नहीं कर सकते, जो अनुसूची एक में भी बताया गया है। यदि यह कार्य लिया जाता है तो बाल श्रम कहा जाएगा और उसके लिए कुछ दंड के भी प्रावधान हैं, ठीक है। धारा तीन सेक्शन थ्री ये बात करता है, ठीक है। अब वो सेक्शन तीन में, सेक्शन तीन के अंतर्गत अनुसूची एक में क्या क्या काम है, अब ये काम क्या क्या है ये हिंदी में बताया हूँ, समझने वाला बात है, आप इसको पढ़ सकते हो। ये पीडीएफ में अवेलेबल करा दूंगा एप्लीकेशन में, जो पेड कोर्स खरीदे ना, जो पेड कोर्स वाले हैं वो एप्लीकेशन में, ये वीडियो यूट्यूब में भी चलेगी, यूट्यूब में भी डल रही होगी, जो देख रहे होंगे वो चाहे तो नौ सौ निन्यानवे रुपये का फीस पे करके कोर्स एक्सेस ले सकते हैं, उसमें पीडीएफ नोट्स भी रहेगा। <clears throat> रेल द्वारा यात्रियों, माल और डाक को ढोना, मतलब कुली का काम करना, ये छोटे बच्चे नहीं कर सकते चौदह साल के नीचे। कोयला बिनना, राख के गड्ढों को गड्ढों को साफ करना, ये वाला काम नहीं कर सकते। रेलवे परिसर में निर्माण का काम करना, निर्माण कार्य करना, जैसे कुछ बना रहे, कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हैं, ये सभी के सभी काम नहीं कर सकते। और खास करके रेलवे वाला जितना भी पॉइंट है, जैसे चाय बेचना, समोसा बेचना, नहीं सर मैं तो खरीदा हूँ, मैं कल ही ट्रेन में यात्रा कर रहा था, समोसा खाया, तो बच्चा खुद से आ रहा है बेच रहा है तो अलग बात है, कोई दूसरा उसको काम पे नहीं लगाएगा, ठीक है। वो तो मजबूरियां होती भैया, जो खुद से कई लोग काम करने लग जाते हैं, स्ट्रीट पे ठक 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 ये कुछ सामान बेच दिए, वो बात अलग है। दूसरा कोई काम पे नहीं लगाएगा, और लगाएगा तो उसके लिए सजा का प्रावधान है, आगे चल के देखेंगे, तीन महीने से एक साल तक की सजा है, फिर दस से बीस हज़ार फाइन भी लग सकता है। दोबारा वही काम किए तो छः महीने से दो साल का सजा हो जाता है। ऐसे बहुत सारी सजा का प्रावधान है, आगे पढ़ के देखें। रेलवे परिसरों में निर्माण कार्य करना, रेलवे स्टेशन स्थित होटल में काम करना जिसमें एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पर आना जाना और चलती रेल से उतरना चढ़ना पड़ता हो। क्यों करवा रहे पता है? देखो निर्माण कार्य मतलब कंस्ट्रक्शन का काम है भैया, कभी भी उनको चोट लग सकती है, छोटे बच्चे हैं कितना संभालेंगे। माल ढोना ये सब भैया उनको कोई सीख तो नहीं देगा, मजदूरी वाला काम है ना, मेंटल एबिलिटी को तो नहीं बढ़ाएगा ये। होटल में काम करना जिसमें एक से एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पर आना जाना, क्यों आना जाना और चलती ट्रेनों से उतरना चढ़ना, बच्चे हैं बहुत ज़्यादा समझदार नहीं है, एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म क्रॉस कर रहे हैं, हड़बड़ी में ट्रैक से उतर गए तो एक्सीडेंट होने का चांस है, ट्रेन से चलती ट्रेन से उतर रहे हैं चढ़ रहे हैं, ऐसा काम नहीं करवाया सकता, क्यों करवाया नहीं जा सकता, समझ आ रही बात, ठीक है। उनके जान माल को हानि नहीं पहुंचना चाहिए, बस यही उद्देश्य है। ये पटरी निर्माण, स्टेशन निर्माण, ये सब काम देख ले। पोर्ट पर काम नहीं करना, बंदरगाह पर अस्थायी लाइसेंस वाले जो टेम्परेरी लाइसेंस वाली दुकानें होते हैं पर पटाखों या आतिशबाजी का सामान बेचने की मनाही, ये भी रिस्की काम है। पटाखा भैया फूट गया वहीं दिवाली मन जाएगा उनका। बूचड़ खाने में बीड़ी बनाना, बीड़ी बनाते बनाते खुद ऐसे सुट्टा मार ले दो तीन, तो इसलिए भैया उनको दूर रखा जाता है ना, उनकी खुद इच्छा जागृत ना हो जाए, है ना, फिर वही तंबाकू ऐसे करके घिस रहे, वैसा नहीं चलेगा।
मोटर गाड़ियों की वर्कशॉप पर काम नहीं करना, ढलाई के कारखानों में नहीं, जहरीले आग पकड़ने या विस्फोटकों को उठाने और रखने में ये काम में नहीं रहेंगे। हथकरघा और पावरलूम उद्योग, खान, कोयला खान, ये सब खान जितने भी हैं, जितने भी माइंस रहते हैं वहाँ काम नहीं करेंगे। भूमिगत एवं पानी के अंदर जान माल का खतरा रहता है। प्लास्टिक की इकाइयाँ तथा फाइबर ग्लास वर्कशॉप, कालीन बुनना, सीमेंट बनाना, एक बार पढ़ दे रहा हूँ, बस रीड मारना, एकदम पूरा रटना नहीं है इसको, एक बार रीड मारना वो याद रह जाएगा एग्जाम में, याद करने पे फोकस नहीं करना है, रीड करना बस। सीमेंट बनाना, उसे बोरियों में भरना, कपड़े की छपाई, रंगाई बुनाई, माचिस, विस्फोट पदार्थ और पटाखों को बनाना, रत्न तराशना और पॉलिश करना, ये सब काम है। सर आप तो बीस बताए लेकिन उधर संतावन फिफ्टी सेवन देखे थे, वो जो इंपॉर्टेंट लगे मैंने यहाँ पे डाल दिए। हर एक चीज़ छोटा छोटा नहीं देखना आपको, पूरे संतावन लिस्ट याद नहीं रखने, और वो भी कम ज़्यादा होते रहता है। इतने कार्य चौदह साल से कम के आयु के बच्चे नहीं कर सकते, यदि करेंगे तो वह बाल श्रम माना जाएगा। नोट, अपने ही व्यवसाय उद्योग में स्वयं के बच्चों को कार्य करवाना जो चौदह साल के बच्चे से कम उम्र के हैं तो यह बाल श्रम नहीं मनाया जाएगा, क्योंकि वे अपने कुटुंबों में अपने माता पिता के संरक्षण में काम करेंगे। ये पॉइंट मैं भी बताया गया थोड़ी देर पहले जब मुस्कान मैडम ने डाउट पूछा था, <clears throat> मुस्कान मैडम ने डाउट पूछा था कि भैया बाल श्रम क्या है, तो बाल श्रम चौदह साल से कम के बच्चों को काम करवाना है। लेकिन चौदह साल के कम के बच्चे किसके? दूसरे के, खुद के बच्चे नहीं। और दूसरे के भी बच्चे कहाँ के? जो शेड्यूल एक में मेंशन है वो काम करने वाले बच्चे। इतना क्लियर है? लेकिन मैं अपने बच्चे को काम करवाऊँ ना तो वो बाल श्रम में नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि वो अपने माता पिता के संरक्षण में काम करेंगे। कोई ना कोई गार्जियन होगा, ठीक है, जो उनकी देखभाल करने के लिए है, वो उनको सिखाने के पर्पज से काम में लगा रहे हैं। अपने ही व्यवसाय उद्योग में स्वयं के बच्चों को कार्य करवाना जो चौदह साल से कम उम्र के हैं तो यह बाल श्रम नहीं माना जाएगा, क्योंकि वो अपने कुटुंब में अपने माता पिता के संरक्षण में काम कर रहे हैं। ये उदाहरण है बस, और कुछ नहीं है ना, ये उदाहरण के तौर पर ऐसे लिख दिया था समझाने के लिए। धारा चार, धारा चार क्या बोलता है? अनुसूची का संशोधन करने की शक्ति, पावर टू अमेंड शेड्यूल, ठीक है, कौन सा शेड्यूल? शेड्यूल वन था ना, लिस्ट था, उसको कौन कर सकता है? केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट। लेकिन कब करेगा? तीन महीने की सूचना देने के पश्चात। तीन महीने का आपको पर्याप्त समय दिया जाएगा ताकि आप उसका सब्स्टिट्यूट ढूंढ सके। तो ये सारे पॉइंट्स तो मैंने क्लियर कर दिए, बस यहाँ पे पीडीएफ से भी पढ़ा दे रहा हूँ ताकि कोई एक आध पॉइंट मिस हो गया होगा तो आपको समझने में तकलीफ ना हो। अनुसूची में अन्य कार्य जोड़ सकती है, पुराना कार्य हटा भी सकती है। मतलब अमेंडमेंट कहने का तात्पर्य है कि उसमें जोड़ा भी जा सकता है, घटाया भी जा सकता है, subtraction as well as addition. तीन माह की सूचना इसलिए दिया जाता है ताकि जिन व्यवसायों को अब अनुसूची एक में शामिल किया जा रहा है, यदि वो पहले चौदह साल से वहाँ पहले चौदह साल से कम के बच्चे काम कर रहे होंगे तो उसे हटाया जा सके वह किसी अन्य व्यक्ति की नियुक्ति की जा सके, ठीक है। तो इसमें मालिक को समय मिल जाएगा। धारा पांच किसकी बात करता है? बालक श्रम तकनीकी सलाहकार समिति, child labour technical advisory committee, ये बताया था, जो सिर्फ और सिर्फ सलाह देने का काम करेगा, ठीक है भैया तुम बस ज्ञान दो, है ना, मानना नहीं मानना हमारी बात। गठन कौन करेगा, फॉर्मेशन कौन करेगा? Central government. क्या क्या कार्य है, कौन से कार्य को अनुसूची एक में जोड़ना चाहिए, हटाना चाहिए, ये सारे काम करते हैं। संरचना, एक अध्यक्ष प्लस अधिकतम दस सदस्य रहेंगे, एक हेड रहेगा और दस मेंबर रहेंगे, टोटल ग्यारह। सलाहकार समिति अपनी उप समिति भी बना सकती है, उसको ज्यादा लोड लगा, ज्यादा काम है उसके पास, उस काम को डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो सब कमिटीज का फॉर्मेशन हो सकता है, सब कमिटीज है ना, उप समिति, सब कमिटी का फॉर्मेशन हो सकता है।
इस समिति की सलाह मानने के लिए बात देनी है, ओके, ये तो बता दिया। भाग तीन क्या है, बालकों के काम की परिस्थितियों का विनियमन, रेगुलेशन, रूल्स एंड रेगुलेशन था ना, of conditions of work of children. इसमें धारा छह से धारा तेरह तक है। इसमें ऐसे कार्य बताए गए हैं जो चौदह साल से कम उम्र के बालकों से करवा सकते हैं, जो अनुसूची एक में शामिल नहीं है, शेड्यूल एक में शामिल नहीं है, ये बात बताया जा चुका है। जिसमें धारा छह के अंतर्गत क्या बोल रहा है, भाग तीन की जितनी भी धारा है वह अनुसूची एक के विषय में लागू नहीं होंगी, बता चुका हूँ। एप्लीकेशन ऑफ this part ये कहाँ पे अप्लाई नहीं हो पाएगा अनुसूची एक वाले में। धारा सात कार्य करने का समय, वर्किंग आवर्स, जिसमें ये सारे पॉइंट्स बताया था, किसी बच्चे से निम्न समय अनुसार काम नहीं करवा सकता, तीन घंटे का काम करने पर एक घंटे का ब्रेक देना है, है ना, एक घंटे एक दिन में छः घंटे से ज़्यादा का काम नहीं करवाना है। और इसमें छुट्टी का समय भी शामिल है, मतलब ये जो एक घंटे का ब्रेक देना ना वो भी शामिल है, लंच वाला जो ब्रेक होगा वो भी शामिल होगा। सुबह सॉरी शाम सात बजे से सुबह आठ बजे के बीच काम नहीं करवा सकते, ओवर टाइम नहीं करवा सकते, और एक ही दिन में दो अलग अलग जगहों पर काम नहीं करवा सकते। धारा आठ क्या साप्ताहिक छुट्टी की बात करता है, वीकली हॉलीडेज की बात करता है, सप्ताह में एक दिन छुट्टी देना जरूरी है, कोई संडे वनडे फिक्स नहीं है, कोई भी दिन, है ना। धारा नौ, धारा नौ निरीक्षक की सूचना है, नोटिस टू इंस्पेक्टर, ये हम कल वाले क्लास में देख लेंगे। आज ये पहली क्लास है तो पहली क्लास को मैं थोड़ा छोटा रख रहा हूँ, पहली क्लास को थोड़ा छोटा रख रहा हूँ। अगर आप ये यूट्यूब में क्लास देख रहे होंगे तो यूट्यूब में रिकॉर्डेड वीडियोज अवेलेबल हो रहे होंगे, और अगर एप्लीकेशन में देख रहे होंगे तो ये क्लासेस तीन बजे से चालू हुई थी, ठीक है। तो तीन बजे से ये प्लेटफॉर्म खुल जाएगा आपके लिए, आप ज्वाइन कर सकते हो। पाँच दस मिनट आगे पीछे मैं आकर पढ़ाना चालू कर दूंगा, लाइव आऊँगा ताकि आपसे इंटरेक्ट कर सकूँ मैं, किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं, और कैसे तैयारी करनी है कैसे नहीं उसके बारे में भी आपको मैं गाइड करते चलूँगा, ठीक है। आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो, और जो यूट्यूब पे ये कोर्स को देख रहे होंगे उनके लिए मैं जानकारी दे देता हूँ कि नौ सौ निन्यानवे रुपये बहुत ही कम फीस पर हम ये कोर्स करा रहे हैं, और नो डाउट काफ़ी अनुभव है इसलिए पढ़ाया जा रहा है, नहीं तो हम अपनी छत्तीसगढ़ तक ही सीमित रखते, दूसरे एग्जाम को हैंडल नहीं कर सकते। अगर हमने ये बीड़ा उठाया, हमने ये जिम्मेदारी उठाई है तो हम अच्छे से आपकी तैयारी करवाएंगे, ठीक है। मेरा प्रोफाइल आप देख चुके होंगे तो आप निश्चित तौर पर विश्वास कर सकते हैं और अपनी तैयारी जारी कर सकते हैं। आपको यहाँ पे वीडियोज़ मिलेंगे लाइव प्लस रिकॉर्डेड, कुछ रिकॉर्डेड भी रहेंगे और कुछ मैं लाइव आकर भी बताऊंगा। लाइव में खास करके जो जितने भी चाइल्ड से रिलेटेड प्रोविजन है, पॉइंट्स है, वो तो लाइव ही होंगे, और यही पॉइंट, यही सारे टॉपिक्स, यही सारे जो वीडियोज़ हैं वो बाद में आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी मिलेंगे, जो 24 घंटे के अंदर लाइव क्लास होने के 24 घंटे के अंदर रिफ्लेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा कोई भी डाउट हो तो नंबर तो है eight double seven zero one two three six eight seven, इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है।